हमारे भारत देश में कई ऐसी आयरुवेदिक जड़ी बूटियां हैं जो बेहत फायदे मंद होती हैं आपकी हेल्थ के लिए आपके स्किन के लिए और तो और आपके बालों के लिए भी इसी में से एक जड़ी बूटी है वो है रतन जोट जिसके बारे में आज हम बात करने बाले हैं नमशकार मैं हूँ सौम्य शुक्ला रतन जोट आपकी हेल्थ के लिए तो फायदे मंद है ही साथ ही आपके स्किन और बालों के लिए भी असरदार साबित होती है आये जानते हैं कि किस तरह से और कैसी इस जड़ी बूटी का इस्तमाल करके हम अपने स्किन और बा बैक्टीरियल एंटी वाइरल और एंटी ऑक्सिडेंट गुण होते हैं इसके इस्तमाल से आपके स्केन बालों का जढ़ना नीन ना आना और तनाव जैसी समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है इसके अलावा रतन जोट के उप्योग से आपकी इम्यूनिटी भी अच्छी र इसके इसके पत्तो को पीष कर इसमें नार्यल नियुक्त आपने कील मुहाशो पर लगा सकते हैं इतना ही नहीं रतन जोट और पना को angry मरें भी ढन जटाने के लिए एक चमब को पाउडरं और यहार दूद ट्रूद पर लग को चोड़ दें प 1950 मिनट तक चेहरे पर लगे रहने दे और फिर इसकिन को क्लीन कर दें इससे त्वचा का रूखापन कम हो जाता है और टैनिंग से भी बुक्ति मिल जाती है और तो और यह आपके बालों का जड़ना भी कम कर सकती है इसकी जड़ को नारियल तेल और मेथी दाना सीड्स में मिला कर कुछ दिनों तक तेज धूप में रखें और फिर इस तेल को अपने बालों में लगाएं इससे बालों का जड़ना कम होने लगता है इससे फॉलिकल्स क तो हमारे आपके ज्ञान की क्योंकि हमें पता ही नहीं है कि हम नैच्रल तरीके से कैसे अपनी सुन्दर्ता और सेहत दोनों को बरकरार रख सकते हैं तो जैसा कि आपने देखा कि अगर आप कुछ इस तरह से रतन जोत का इस्तमाल करेंगे तो इस जड़ी बूटी से आपको एक नहीं कई फायदे मिल सकते हैं अब एक लिए फिलाल इतना ही जल्दी फिर मिलेंगे नमस्कार